साल मुबारक, दिवाली पूरी हो गई, भाया दूज भी पूरा हो गया, नया सालकार्त क्या है? Actually, साल मुबारक, तब ही हम कहें, जब वास्तम में हमने जो साल है, वो इतना सुन्दर तरीके से बिताया है, कि कोई भी पास्त साल का, ना कोई पश्चाताप है, ना कोई दुख है, ना कोई पाकी प्रकार का, किसी प्रकार का बोज अत्वा बंधन है, रिलेशन्शिप सब से इतने अच्छे, जो वहाँ वहाँ करते, जिवन बीते, नया साल बीते, इसलिए पहले से ही, यह हमने मुबारक जो दी, पास्त साल की दी, कि बीत गया, बहुत अच्छा, या अभी का जो आने वाला साल है, उसके लिए मुबारक दे रहे है, तो डबल मुबारक है वास्तों में, क्या हमने सीखा, पास्त साल बिता के, कि भूल से भी, हम कल की डेट आज नहीं डाजते, इसी प्रकार से, हमको अपने जीवन की डॉक्यमेंट, अत्वा जो भी कुछ तयार करना है, पास्त से सीख लेना है, और पास्त को पास्त कर देना है, ताकि फिर जो हमने सीखा है, वो हमारी इंकम है, उस इंकम से, उस कमाई से, हम आगे वाला जीवन, ये साल बहुत अच्छी तरह से बिताएं, दिवाली के फोरण बादी तो नया साल आता है, तो हमारी जोत सदा जगी रहे, हमने जो मिठाई, खाई और खिलाई, वो सदा ख चाहते रहे, जो कार्मिक अकाउंट हमने क्लियर किया, सिरफ धन का नहीं, धन की पूजा की, पर हरे के गुणों की पूजा करें, तो हरे हम अपना क्लियर अकाउंट रखे, और जो जूलिरी खरीदी है, वो अर्थार जो गुण ग्रहन की है, हम सदा ही पहने रहे, तो पूरन दिल गुनवान बनने से हमारा सारा साल क्या सारा जीवनी सदा नया रहेगा, शुब रहेगा और शुद रहेगा, तो ऐसे नए साल की मुबारक हो, मुबारक हो, मुबारक हो, ओम शार्थ